एक कांच का पात्र लेकर आप बच्चे को बारिश मापना सिखा सकते हैं। पात्र को बाहर रखें। बारिश के बाद बच्चा पात्र के बगल में एक छड़ी रख सकता है और पानी की ऊंचाई जहाँ तक है वहाँ एक निशान बना सकता है। फिर वह पात्र को खाली करके उससे बाहर छोड़ सकता है। जब बारिश फिर से हो, आप पूछ सकते हैं, क्या आप बता सकते हैं कि इस बार बारिश पिछली बार की तुलना में अधिक या कम हुई? अनुमान लगाने के बाद वे पात्र की जांच कर सकते हैं और पिछली बार के निशान से तुलना कर सकते हैं। इस गतिविधि से बच्चों को अवलोकन और मापने की क्रिया सिखा सकते हैं।